हे गाइस, तो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ GSTR-2B के बारे में। हाँ जी दोस्तों, गवर्नमेंट ने पोर्टल पे लॉन्च कर दिया है GSTR-2B, लेकिन उसको यूज़ करने से पहले आपको समझना होगा क्या है ये GSTR-2B। तो दोस्तों आज मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ GSTR-2B क्या है। इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। सो दोस्तों चल रहा है यहाँ पे स्पेशल डिस्काउंट ऑफर, 20% का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा सभी पेन ड्राइव कोर्सेज पे, जहाँ पे आप इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, ये ऑफर जो वैलिड है वो 30 सितंबर तक है। तो जल, दोस्तों जल्दी कीजिए, इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं ज़्यादा जानकारी के लिए, या फिर इस Website पे विजिट कर सकते हैं। Website का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो दोस्तों बात करने वाला हूँ इस प्रेस रिलीज के बारे में जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने इशू किया है, जहां पे GSTR-3B को लॉन्च के बारे में बताया है कि GSTR-3B को लॉन्च किया गया है जुलाई 2020 से, मतलब इसका इफेक्ट जो होगा वो जुलाई 2020 से शुरू हो जाएगा। समझते हैं दोस्तों क्या कहना चाहती है गवर्नमेंट। सो दोस्तों जीएसटी काउंसिल की 39 मीटिंग जो हुई थी उसके अंदर गवर्नमेंट ने रिकमेंड किया था GSTR-2B के बारे में, जहां पे GSTR-1 और GSTR-3B को एक दूसरे के साथ लिंक करके इनपुट टैक्स क्रेडिट का जो एक statement है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो उसी बेसिस पे गवर्नमेंट ने एक auto draft facility GSTR-2B को लॉन्च किया है। सो दोस्तों बात करूँ यहाँ पे GSTR-2B जो है एक ऑटो ड्राफ्ट ITC statement होगा जो कि सभी टैक्स पेयर के द्वारा जनरेट किया जाएगा। कैसे जनरेट होगा? जब वो अपनी इंफॉर्मेशन फर्निश करेंगे, that mean जब, जब वो अपनी रिटर्न भरेंगे GSTR-1 के अंदर, GSTR-5 के अंदर, GSTR-6 के अंदर। GSTR-1 हो गया नॉर्मल, ठीक है, आउटवर्ड सप्लाई। GSTR-5 हो गया नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन के लिए जो भरते हैं अपनी रिटर्न आउटवर्ड सप्लाई की, और GSTR-6 हो गया इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर के लिए। तो जैसे ही अपनी R1, GSTR-5, GSTR-6 भरेंगे वो हमें GSTR-2B में ऑटो ड्राफ्ट होके दिख जाएगा। हर महीने की 12 तारीख तक आपको GSTR-2B में जो ITC statement है वो दिख जाएगा। उसके बेसिस पे जो टैक्स पेयर है वो अपनी रिटर्न को प्रिपेयर कर सकता है, जो एरर है उसको कम कर सकता है, रिकन्सिलेशन में भी हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों अगर बात करें की फीचर के बारे में, GSTR-2B की की फीचर क्या होगा, तो GSTR-2B के अंदर वो सारी इन्फॉर्मेशन होगी जो इंपोर्ट ऑफ गुड्स का है। आइस गेट सिस्टम से ये इन्फॉर्मेशन उठाएगा, ठीक है। इनवर्ड सप्लाई जो होगी स्पेशल इकोनॉमिक जोन के अंदर या डेवलपर के अंदर वो होगा, ठीक है। एक समरी statement होगा ITC का, अलग अलग सेक्शन होंगे, जैसे क्रेडिट नोट का सेक्शन अलग होगा, डेबिट नोट का सेक्शन अलग होगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट लेवल डिटेल होगी, डॉक्यूमेंट लेवल पे डिटेल होगी इनवॉइसेस की, क्रेडिट नोट की, डेबिट नोट की। तो दोस्तों यहाँ पे GSTR-2B जो है जुलाई के लिए अवेलेबल है, ये ट्रायल बेसिस पे है, ठीक है। तो यहाँ पे टैक्स पेयर यूज़ कर सकते हैं GSTR-2B को और फीडबैक देख सकते हैं अपना कि क्या क्या कमियां हैं इसके अंदर GSTR-2B में। सो दोस्तों यहाँ पे गवर्नमेंट कह रही है कि GSTR-2B है, आप जाइए जाके यूज़ कीजिए जुलाई के लिए, ठीक है। और कोई भी आपको लगता है कि इसके अंदर कमी है, अपना फीडबैक दे सकते हैं सेल्फ सर्विस पे अपना टिकट रेज करके, ठीक है। GSTR-2 को यूज़ करने से पहले जो एडवाइजरी है GSTR-2B का वो आप ज़रूर पढ़ लें, कॉमन पोर्टल पे ये अवेलेबल है, ठीक है। सिंपल सा है, जब आप रिटर्न में जाते हैं पोर्टल पे लॉगिन करेंगे, रिटर्न डैशबोर्ड पे जाने के बाद रिटर्न को जब रिटर्न पीरियड सेलेक्ट करेंगे तो वहाँ आपको GSTR-2B देखने को मिल जाएगा। मैं लाइव पोर्टल पे भी लेके आऊँगा कि कैसे आपको GSTR-2B use करना है GST portal पे, ठीक है दोस्तों। तो जाइए GSTR-2B का यूज़ कीजिए, पोर्टल पे जाके देखिए कि किस प्रकार से GSTR-2B work कर रहा है या कैसा है उसका यूज़र इंटरफेस या कैसे आपको वो हेल्प कर सकता है GSTR-2B। Video कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।